हेलो बच्चों, आज हम व्याकरण सागर के पाठ तीन, जिसका नाम स्वरों की मात्राएँ हैं, उसके बारे में पढ़ेंगे। देखो बच्चों, हमने इन मात्राओं का ज्ञान प्राप्त कर लिया है और आज हम इनका ज्ञान प्राप्त करेंगे। देखो बच्चों, ये किस चीज़ की मात्रा है? अंग की। ये किस चीज़ की मात्रा है? अंक की। और अंक का मात्रा का चिन्ह कैसा होता है? आप ये लाइन डालो और उसके ऊपर एक बिंदी, इसे अंक की मात्रा बोलते हैं। इसे अनुस्वार भी बोलते हैं। अनुस्वार का अर्थ है जिसका उच्चारण नाक के द्वारा किया जाए। इसका उच्चारण नाक से किया जाता है। देखो हम बोलकर देखते हैं। ये पढ़ो, अंगूर। नाक से ध्वनि लिख रही है, अंगूर। कंगन, जंगल। अ अ की मात्रा ऐसी होती है, मतलब एक शिरोरेखा के ऊपर एक बिंदी, लाइन के ऊपर एक बिंदी लगाना। और इसको हमेशा व्यंजन अक्षरों के ऊपर लगाया जाता है। देखो अंगूर यहाँ पे भी ऊपर लगा है, कंगन यहाँ पर भी, जंगल यहाँ पर भी। ये अंग की मात्रा है, इसका उच्चारण नाक के द्वारा किया जाता है। अब देखो ये कौन सी मात्रा है? अह की। इसके उच्चारण करते समय कोई भी शब्द आप बोलते हो तो उसके बाद में हमें ह की आवाज़ आती है। किसकी आवाज़ आती है? ह की। देखो प्रातः, प प के पैर में र आ त, प्रात बना। लेकिन जब हमने इन दो बिंदुओं को लगाया तो क्या बना? प्रातः। प उ न, पुन। लेकिन जब इन दो बिंदुओं को लगाया तो बना पुनः। अ त, अत। लेकिन जब ये बिंदी लगाए, दो बिंदु लगाए तो क्या बना? अंत, अतः। ये ह की साउंड देती है हमें। ये जो भी अक्षर होता है उसके अक्षर के पीछे लगते हैं दो बिंदु ऐसे। जैसे हमने क लिखा, क के पीछे दो बिंदु लगे कह। ऐसे ही ये क्या बना? प्रातः, पुनः, अतः। ये विस, इसको विसर्ग भी बोलते हैं, ठीक है। ये प्रत्येक शब्द के पीछे लगते हैं दो बिंदु, तो उसे बोलते हैं ह। आगे पढ़ते हैं, ये चाँद बिंदु है और इसका चिन्ह ऐसा होता है, एक लाइन खींचो, आधा सर्कल बनाओ और ऊपर बिंदी, ऐसे।
ये होती है अंग की मात्रा। तो देखो, जब भी हम इसे लगाते हैं तो उन शब्दों के स्वरों में ही चेंज आ जाता है, बदलाव। जैसे हमने बोला च आद, चाँद हुआ, चाँद तो कुछ नहीं होता, लेकिन जब हम इसके ऊपर चाँद बिंदु लगाते हैं तो क्या बन जाता है? चाँद। देखो इसका उच्चारण नाक और मुँह दोनों से हो रहा है। ब ऊद बूद, बूद भी कुछ नहीं होता, लेकिन जब हमने इसके ऊपर चाँद बिंदु लगाया तो ये बन गया बूंद। आँख, देखो अगर हम चाँद बिंदु नहीं लगाएँगे तो इसका उच्चारण कैसे होगा? आँख। आँख तो कुछ नहीं होता, लेकिन जब चाँद बिंदु लगाया तो ये बन गया आँख। देखो बच्चों, हम आज इन तीनों शब्दों के बारे में पढ़ते हैं। अंग, जिसमें ये वाली मात्रा, ये चिन्ह होता है। आहा, जिसमें किसी भी अक्षर के पीछे ये दो बिंदु लगती है, और चाँद बिंदु, ये चाँद बिंदु वाला है। ठीक है बच्चों, आओ इनके कुछ शब्दों को पढ़ते हैं। प अं ख पंख, प त अंग ग पतंग, ब अंग द र बंदर, ह अंग स हंस, श अंग ख शंख। अब सीखते हैं चाँद बिंदु वाले मात्रा वाले शब्द। ऊ अंग ट ऊंट, अ आ अंग ख आँख, स आ अंग प सांप, च आ अंग द चाँद, ट आ अंग ग टांग। अब सीखते हैं विसर्ग अह की मात्रा वाले शब्द। न म ह नमः, छ ह छ, प र आत प्रातः, दु ह ख दुख, त प ह तपः। देखो बच्चों, अब हम अंक की मात्रा के कुछ शब्दों को पढ़ते हैं। ये अंक की मात्रा का चिन्ह है, ये अंक की मात्रा है। पहले पढ़ते हैं र अंग रंग, ठ अंग ठंड, प अंग ख आ पंखा, ब अंग द र बंदर, ग अंग ग आ गंगा, च अंग च ल चंचल, म अंग ग ल वार मंगलवार, ग अंग गा ज ल गंगाजल। देखो हमने अंग की मात्रा वाले शब्द करे, अब हम चाँद बिंदु वाली मात्रा के शब्द पढ़ते हैं। जैसे घ उ अंग ट घूंट, च आ अंग द चाँद, ट आंग टांग, द आ अंग त दांत, प आ अंग व पाँव, स उ अंग ड सूंड, उ अंग ट ऊँट, आ ध ई आंधी। आगे हम ह, जिसे विसर्ग कहते हैं, उसकी मात्रा वाले शब्द पढ़ते हैं। इसका उच्चारण ह ह ध्वनि से होता है। प्रातः प्रातः, प्रायः प्रायः, तपः तपः, अतः अतः, प उ न ह पुनः, द उ ह ख दुख। तो बच्चों, ये विसर्ग वाले शब्द थे, ह के, ये चाँद बिंदु वाले थे और पीछे हमने अंग की मात्रा वाले शब्द पढ़े थे। तो बच्चों, इन शब्दों के बारे में अच्छे से ध्यान से पढ़ना। ये शब्द आपको इन तीन मात्राओं के अंतर के बारे में बता रहे हैं कि कहाँ पर हमें ये वाली मात्रा लगानी है, कहाँ पर हमें ये वाली मात्रा लगानी है और कहाँ पर हमें ये वाली मात्रा लगानी है। इसे बोलते हैं अंग। ये चाँद बिंदु वाले हैं और ये ह वाले हैं।